आज हम आपकी हिंदी की बेला में केदारनाथ सिंह अग्रवाल द्वारा रचित अच्छा होता शीर्षक का पठन कार्य कराने जा रहे हैं। कृपया सभी भैया बहन ध्यानपूर्वक सुनेंगे और समझेंगे। सस्वर वाचन अच्छा होता अगर आदमी आदमी के लिए, अच्छा होता अगर आदमी आदमी के लिए, परार्थी पक्का और नेति का सच्चा होता, न स्वार्थ का चह बच्चा, न दलेल दागी, न चरित का कच्चा होता। अच्छा होता अगर आदमी आदमी के लिए। आज का शीर्षक है हमारा अच्छा होता, केदारनाथ अग्रवाल द्वारा रचित। संकेत पर दी, अगर आदमी डॉट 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 कच्चा होता। शब्दार्थ, परार्थी दूसरों का हित चाहने वाला, नेति भाग्य, स्वार्थ अपना हित, कच्चा कमजोर। संदर्भ। भैया बहनों, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित अच्छा होता सी नामक शीर्षक कविता से लिया गया है। यह केदारनाथ अग्रवाल द्वारा रचित अपूर्वा काव्य संग्रह से लिया गया है। प्रसंग। भैया बहनों, प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने मानवता के प्रति व्यक्ति के कर्तव्य अकर्तव्य का सुंदर वर्णन किया है। व्याख्या। भैया बहनों, कवि ने, कवि केदारनाथ जी ने कहा है कि यदि मनुष्य दूसरे मनुष्य के हित के विषय में भी सोचता तो कितना अच्छा होता। जिस प्रकार प्रकृति के सभी उपादान निस्वार्थ दूसरों के लिए प्रार्थी के होते हैं, उसी प्रकार कितना अच्छा होता यदि मनुष्य भी अपने वचन नियत का सच्चा होता, नियत सच्ची होती और स्वार्थ का खजाना न होता, अब तो दूसरों के हित के बारे में सोचता, अर्थात बाहर से परोपकार का दिखावा करके अंदर स्वार्थों के ढेर लगाए हुए न होता और न ही उस पर कोई कलंक लगा होता, न बुराई का कोई दाग लगा होता और न वह चरित्र का कमज़ोर होता तो कितना अच्छा होता। समाज के चारों ओर अच्छा ही अच्छा होता। काव्य सौंदर्य। भैया बहनों, नंबर एक भाषा, लोक भाषा के शब्दों में से युक्त है। यह पद्यांश लोक भाषा के शब्दों से युक्त है। नंबर दो, शैली। इस पद्यांश की शैली विवेचनात्मक शैली है। यहाँ पर शांत रस का प्रयोग हुआ है। नंबर चार, छंद, मुक्तक छंद है। नंबर छह, शब्द शक्ति। इस पद्यांश की शब्द शब्द शक्ति अभिधा एवं लक्षणा है। अलंकार। इस पद्यांश में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट नंबर है गुण। यहाँ पर प्रसाद गुण का प्रयोग किया गया।